एक question है कि इस तरह के sentences को कैसे समझें, जहां लिखा होता है It is a burning car, या It is a burnt car, या This is a broken chair, This is a boiled egg, This is taken food, या This is falling water, तो आईए इस concept को भी समझें यहां पर आप दो examples देख सकते हैं This is a burning car, और This is a burnt car तो इस तरह के sentences, जहां किसी noun के पहले ing form या third form आता है तो यह असल में verb नहीं होते हैं, बलकि यह होते हैं adjective जो अपने बाद I noun को modify करते हैं यानि अपने बाद I noun के बारे में कुछ बताते हैं, कि यह ऐसा है या वैसा है अब आप यापर सोचेंगे क्या इन दोनों words में कोई फर्क है तो मैं आपसे कहूंगा हाँ, जिस word में ing लगा है उसका मतलब होता है ता हुआ यानि ऐसे word से काम का जारी होना का पता चलता है लेकिन नीचे वाला sentence जो third form के सकल में है इसका मतलब होता है हुआ जिसका sense होता है कि ये काम हो चुका है लगता है आप समझे नहीं आईए इस example को detail से समझे दिस इज अब बर्ने कार यानि या जलता हुआ कार है बातों से पता चला ये कार जल रहा है अभी जलने का काम जारी है इसलिए मैंने बोला या जलता हुआ कार है यानि कार पूरी तरीके से जल गई है और आग बुझ चुकी है तो वहाँ पर आप कहेंगे इस इज अ बर्ण कार यानि यह एक जली हुए कार है तो जब आपने बोला बर्ण कार तो उसका मतलब हुआ जली हुई यानि जलने का काम खत्म हो गया है लेकिन जब आपने बोला burning car तो उसका मतलब हुआ जलता हुआ car आईए कुछ और examper's देखते हैं ताकि आपकी confusion दूर हो सके This is a boiling egg और दूसरा example है This is a boiled egg यहाँ पर boiling या boiled दोनों है एक्जेक्टिव जो अपने बाद I noun को modify कर रहे हैं उनके बारे में बता रहे हैं कि उनकी हालात क्या है तो अगर आप कहेंगे This is a boiling egg तो इसका मतलब हुआ या एक उबलता हुआ अंडा है यानि बातों से पता चला ये उबलने का काम अभी चल रहा है अभी भी वो अंडा उबल रहा है लेकिन अगर आप कहेंगे This is a boiled egg तो इस sentence का मिनिंग हुआ या उबला हुआ अंडा है यानि ये अंडा उबल चुका है जो उबलने का काम था वो खत्म हो चुका है अगर आपको कहना हो कि मैं गिरता हुआ पानी देख सकता हूँ तो इस sentence के लिए आप कहेंगे I can see falling water लेकिन अगर आपको कहना हो कि मैं गिरा हुआ पानी देख सकता हूँ तो इस sentence के लिए आप कहेंगे I can see falling water यानि मैं गिरा हुआ पानी देख सकता हूँ तो अगर आप इन दोनों sentence पर गौर करेंगे तो आप पाएंगे जब आपने बोला falling water तो उसका meaning हो रहा था गिरता हुआ पानी यानि पानी अभी भी गिर रहा है वो काम अभी भी जारी है लेकिन अगर आप कहेंगे falling water तो उसका मतलब होता है गिरा हुआ पानी यानि वो पानी जमीन पर है जो पहले का गिरा हुआ है तो फ्रेंट्स उम्मीद करता हूँ कि आपने इस सभी कंसेप्ट को अच्छा से सीख लिया यहां मैं बता दू अगर आप इंग्लिस में फुल्वेंट होना चाहते हैं आप मेरे अप्लिकेशन को इस्टॉल करें जिसका लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है फिर मिलेंगे कुछ और अच्छा लेसंस के साथ तब तक के लिए बाए